हेलो नमस्कार जय हिंद। बीपीएससी टीयर थ्री Bihar शिक्षक के लिए भर्ती vacancy ऑफिशियल नोटिफिकेशन आ चुका है। आवेदन प्रारंभ कब से होगा और ऑफिशियल नोटिफिकेशन क्या है, इस नोटिफिकेशन में थोड़ी सी प्रॉब्लम आपको समझ में आएगी जिसको मैं क्लियर कर दूंगा अभी, तो वीडियो में बने रहें और वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए, शेयर भी कर दीजिए तथा चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लें, जिससे इस प्रकार की इन्फॉर्मेटिव वीडियो सबसे पहले आपको देखने को मिल जाए। तो चलते हैं वीडियो में क्या है। देखिए, Bihar public service commission BPSC, BPSC Bihar school teacher tier 3.0 या <clears throat> टीयर 3.0 या 3.0 जो भी आप बोलते हैं, रिक्रूटमेंट 2024, Bihar teacher bharti 2024 टीयर 3, यानी <clears throat> इसके लिए एप्लीकेशन फ़ी जनरल ओबीसी और अदर स्टेट, जनरल ओबीसी और अदर स्टेट के लिए एप्लीकेशन फ़ी सात सौ पचास रुपये होगी। एस सी एस टी और पीएच यानी कि बिहार के, बिहार स्टेट के एस सी एस टी और पीएच के लिए दो सौ रुपये की फीस होगी। फीमेल कैंडिडेट्स, बिहार डोमिसाइल के फीमेल कैंडिडेट्स के दो सौ रुपये की फीस होगी, यानी कि जो फी जो कैंडिडेट्स, जो फीमेल कैंडिडेट्स बिहार से होगी उनके लिए दो सौ रुपये की फीस होगी, और जो बिहार से नहीं होगी उन्हें तो जनरल में काउंट किया जाएगा, आउट ऑफ बिहार होगी उन्हें जनरल में काउंट किया जाएगा। इसके लिए एप्लीकेशन बिगिन, एप्लीकेशन प्रारंभ होने की तिथि की बात करें तो दस दो दो हज़ार चौबीस, दस दो दो हज़ार चौबीस एप्लीकेशन बिगिन प्रारंभ होने की तिथि है। लास्ट डेट की बात करें तो तेईस दो दो हज़ार चौबीस लास्ट डेट है, और पे एग्जाम फीस लास्ट डेट पच्चीस दो दो हज़ार चौबीस तक, यानी कि दो दिन आपको एक्स्ट्रा मिल जाएगा एग्जामिनेशन फीस पेमेंट करने के लिए। और exam date की बात करें तो सात से सत्रह मार्च दो हज़ार चौबीस exam date हो जाए, सात से सत्रह मार्च के बीच आपका एग्जाम होगा। BPSC teacher tier 3.0 एज की बात अगर हम करें तो 18 years for primary teachers minimum age है, 21 years for TGT PGT teachers, maximum age सैंतीस years, 37 years for male and 40 years for female. Male के लिए 37 इयर्स और फीमेल के लिए 40 इयर्स। नेक्स्ट पोस्ट के बारे में अगर बात करें कि क्या क्या पोस्ट है, तो पोस्ट में middle school teacher class six to eight, middle school teacher class six to eight कितनी पोस्ट है ये तो अभी तुरंत नोट, अभी जल्द ही नोटिफाई होगी, अभी तक पोस्ट नहीं दिया गया है, वेरीफाई नहीं, अभी तक पोस्ट बताया नहीं गया कितना है, तो जल्द ही आउट हो जाएगी और ये पोस्ट पता चल जाएगा। तो इसके लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया होगा। एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया आपको पता होगा, नहीं पता होगा तो आप यहाँ देख सकते हैं। टीजीटी teacher के लिए क्लास नाइन से ट्वेल्थ, नौ से दस तक टीजीटी teacher के लिए इसके लिए पोस्ट नहीं बताई गई है, ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है।
उसके बाद पोस्ट है, नेक्स्ट पोस्ट है TGT teachers class nine to eight special. Special के लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है और पीजीटी teacher क्लास ग्यारह से बारह इसके लिए ये एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया है। अब हम बात करें इसमें प्रॉब्लम क्या है, इसके नोटिफिकेशन में नोटिफिकेशन आया तो है 3.0, लेकिन इसमें नोटिफिकेशन में प्रॉब्लम क्या है? नोटिफिकेशन में कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस इतनी सी बात है कि 23 तारीख को आपका एप्लीकेशन का लास्ट डेट 23 तारीख को होगा और 25 तारीख को 25 तारीख तक एप्लीकेशन फ़ी होगा और 7 मार्च से 17 मार्च के बीच एग्जाम हो जाएगा, यानी कि 12 दिन में, 12 दिन, 12 दिन से 15, 12 दिन 15 दिन में आपका एग्जाम करा लिया जाएगा। तो आपके लिए बहुत ज़्यादा टाइम नहीं मिलेगा। तो आप अगर पहले से तैयारी करते कर किए हैं तो अच्छी बात है, आप लग जाएं, और नहीं किए हैं तो अभी से लग जाएं, आज ही से लग जाएं। अभी चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिए तथा इस प्रकार से और भी वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को ऑन करके रखें। धन्यवाद।